Ranbir Kapoor की एनिमल की कमाई की रफ्तार बरकरार है। रिलीज के पहले दिन से ही संदीप रेड्डी वांगा की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर आग लगा रही है। फिल्म को जमकर दर्शक मिल रहे हैं और रणबीर कपूर और बॉबी देओल स्टारर इस मूवी ने अपनी ताबड़तोड़ कमाई से बॉक्स ऑफिस का पूरा सिस्टम हिला डाला है। एक दिसंबर को रिलीज हुई इस मूवी के शोज अभी भी हाउसफुल चल रहे हैं। ऐसे में आइए जानते हैं एनिमल ने नौवें दिन कितने करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। कमाई के मामले में इस फिल्म ने इतिहास रच दिया है। वहीं फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो एनिमल की ओपनिंग 63 करोड़ के कलेक्शन के साथ हुई थी। बॉक्स ऑफिस पर अपनी धुआंधार कमाई बरकरार रखते हुए फिल्म के पहले हफ्ते का कलेक्शन 338 करोड़ रुपए था। वहीं अब फिल्म की रिलीज के नौवें दिन यानी कि दूसरे शनिवार की कमाई के आंकड़े भी हमारे पास आ गए हैं। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एनिमल ने अपने नौवें दिन पर 37 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। वहीं कुल मिलाकर संदीप रेड्डी वांगा की फिल्म का अब तक का कलेक्शन 398 करोड़ रुपए का हो चुका है। इसी के साथ फिल्म अब 400 करोड़ के क्लब में एंट्री मारने में चंद कुछ रुपए से दूर है। आपको बता दें, बॉक्स ऑफिस पर एनिमल और विक्की कौशल की सैम बहादुर की भिड़ंत हुई थी। दोनों ही फिल्मों को क्रिटिक्स और ऑडियंस की तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, लेकिन कमाई के मामले में रणबीर कपूर की फिल्म बहुत आगे निकल चुकी है। एनिमल हर रोज करोड़ों रुपए कमा रही है और फिल्म में रणबीर कपूर के साथ साथ बॉबी देओल की जबरदस्त एक्टिंग की खूब चर्चा हो रही है। ऐसे में दर्शक फिल्म के सेकंड पार्ट का भी काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आपने मूवी देखी, आपको ये मूवी कैसी लगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा और इस तरह की बॉलीवुड की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़ रही है इंडिया न्यूज़ के साथ।